नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है भालचंद्र, Brahmandsiddhi Astro में आप सभी का स्वागत है। आज के इस वीडियो में हम चर्चा करेंगे प्रेम में या फिर रिलेशनशिप में दो व्यक्ति है, पुरुष की यदि मिथुन राशि है और स्त्री की यदि Vrischik Rashi है तो उनकी जो रिलेशनशिप है वो किस प्रकार से आगे बढ़ सकती है, ऐसी कौन सी बातें हैं जो कि दोनों राशियों को बांधे हुए रखती है, ऐसी कौन सी बातें हैं जो कि प्रत्यक्ष रूप में करनी चाहिए, ऐसी कौन सी बातें हैं जो कि टालनी चाहिए, यदि परिस्थिति ब्रेकअप तक पहुंच जाए तो आपको क्या करना चाहिए, सभी के बारे में डिटेल में चर्चा इस वीडियो में हम करने वाले हैं। अपना जो चैनल है Brahmandsiddhi Astro, इस चैनल पर मेष राशि से लेकर मीन राशि तक की जो सभी बारह राशियां हैं, इन सभी बारह राशियों के स्त्री पुरुष यदि परस्पर रिलेशनशिप में होंगे तो उनकी जो रिलेशनशिप है वह किस तरह से जानी जा सकती है, किस तरह से आगे बढ़ सकती है, इस विषय पर वीडियो अपलोड हो रहे हैं, आप उसका आनंद जरूर लीजिए। तो आज के इस वीडियो में हम चर्चा करेंगे मिथुन राशि के पुरुष और Vrischik Rashi की जो स्त्री है उनकी रिलेशनशिप के मामले में। सबसे पहले हम चर्चा करेंगे मिथुन राशि के जो पुरुष है उनका जो व्यक्तित्व होता है वह किस प्रकार का होता है, उनकी चाह, उनके एक्सपेक्टेशन किस प्रकार की होती है, इस विषय पर। तो सबसे पहले मिथुन राशि के बारे में अगर कहा जाए तो कालपुरुष की कुंडली में तृतीय भाव में आने वाली यह राशि है, पुरुष राशि है। इस राशि का जो स्वामी है वो बुध है। इस राशि का जो तत्व है वो वायु तत्व है और द्विस्वभाव की यह राशि है। काफी ज्यादा सॉफ्ट नेचर के जो पुरुष है मिथुन राशि के वो पाए जाते हैं। इनका जो संपूर्ण व्यक्तित्व होता है इससे ही ये पता चलता है। छोटी मोटी बातों का जो परिणाम है वो इन पर काफी जल्दी से हो जाता है। मतलब छोटे जैसे बच्चे होते हैं कि जिनके ऊपर छोटी मोटी बातें, छोटे मोटी परेशानियों का जो बातें हैं, स्ट्रेस है थोड़ा जल्दी ले लेते हैं। तो यही बात जो है वो मिथुन राशि के पुरुष हैं उनमें देखी जाती है। इनका जो मूड स्विंग है काफ़ी जल्दी से हो जा-, हो जाता है। दिन में दो तीन बार तो इनके जो मूड स्विंग होते हैं और छोटी छोटी बातों को लेकर बहुत ज़्यादा सीरियस होता है, बहुत ज़्यादा सोच विचार करते हैं, बहुत ज़्यादा थोड़े से डर भी जाते हैं, थोड़ा सा इनमें कॉन्फिडेंस थोड़ा कम होता है। तो इसी वजह से ये जो बातें होती है, मतलब छोटी छोटी बातों को लेकर भी काफ़ी ज़्यादा, आ, ये, आ, सोच विचार में डूब जाते हैं। तो ये बात होती है, लेकिन दिल के बहुत ही साफ होते हैं, ट्रांसपेरेंसी इनमें बहुत ही अच्छी देखी जाती है। हालांकि इनके पास प्रश्न काफ़ी होते हैं, जैसे कि छोटे बच्चे होते हैं कि जिनके पास प्रश्न ज़्यादा होते हैं, हर के हर चीज़ के बारे में मालूमात होनी चाहिए, इसी प्रकार का उनका आग्रह होता है। तो यही बात मिथुन राशि के जो पुरुष हैं उनमें भी देखी जाती है। हालांकि बचपन से ही यही नेचर होने के कारण इनके पास करीबन हर एक क्षेत्र के लिए, मतलब क्षेत्र का जो ज्ञान होता है वो काफ़ी अच्छा होता है। लेकिन ये जो ज्ञान होता है इन डेप्थ नहीं होता, लेकिन किसी के साथ भी कम्युनिकेट करने के लिए जितना भी ज़रूरी है उतना ज्ञान तो इनमें होता ही है। उनका जो रहन सहन होता है वो भी काफ़ी अच्छा देखा जाता है, मतलब ट्रेंडिंग फैशन इनमें काफ़ी अच्छी देखी जाती है। मिथुन राशि के बारे में एक बात खास है कि किसी भी बात पर वे कभी अड़े नहीं रहते, हमेशा चेंज होते रहते हैं। अब ये जो चेंजेस है वो इनके जो अपेक्षाएं होती है उसमें भी देखी जाती है, उनकी जो चाह होती है उनमें भी देखी जाती है। और हर एक मामले में, मतलब अगर खान पान के मामले में भी अगर देखा जाए तो किसी एक वस्तु पर ये इनको इनको अच्छी नहीं लगती, कई प्रकार के वस्तु इनके अच्छे लगते हैं। और ये भी जो उनकी आइडेंटिटी है आइडेंटिटी है वो चेंज होती रहती है। कपड़ों के मामले में भी कोई भी फैशन वो करते हैं ऐसा नहीं है, ट्रेंडिंग फैशन जो भी चल रहा है उसे करते हैं, लेकिन बहुत भड़कीला फैशन वो पसंद नहीं करते। इनका जो नेचर होता है काफ़ी हल्का फुल्का होता है, हैप्पी गो लकी जो बात होती है वो इनमें काफ़ी ज़्यादा देखी जाए। परिस्थिति चाहे कैसी भी हो, नेगेटिव हो पॉजिटिव हो, वो अपने हिसाब से चलने वाले होते हैं, एक ही इस पर कायम नहीं रहते, एडजस्ट करने वाले होते हैं। इसी वजह से किसी भी व्यक्ति के साथ एडजस्ट करना इन्हें काफ़ी अच्छा तरीके से आता है और ढल जाते हैं किसी भी परिस्थिति में, जो कि बहुत ही अच्छी बात होती है। मतलब इनकी अगर परिस्थिति भी देखो तो चाहे कितने भी गरीब हो, लेकिन हैप्पी गो लकी वाली जो बात होती है, खुश मिजाज रहती है। कई दफ़ा आपने देखा होगा कि कई ऐसे जो व्यक्ति होते हैं उनके लिए जो फाइनेंशियल स्टेटस है वो मायने नहीं रखता, उनके लिए मायने रखता है कि सामने वाला व्यक्ति किस प्रकार का है और उनकी जो खुद की जो पर्सपेक्टिव है वो किस प्रकार की, उनकी दृष्टि किस प्रकार की है। तो यही बात होती है मिथुन राशि के पुरुषों में। इसी वजह से किसी भी व्यक्ति के साथ वह एडजस्ट कर लेते हैं, किसी भी परिस्थिति से काफ़ी अच्छे तरह से हालातों में काफ़ी अच्छे तरह से रह लेते हैं। इनकी कोई बड़ी ऐसी विश नहीं रहती, कोई ऐसी बड़ी इच्छा नहीं रहती जो कि मुझे पानी है और वो जब तक मैं नहीं पाऊँ तब तक मैं दुखी रहूँगा, ऐसा बिल्कुल भी इनमें देखा नहीं जाता। जो है हमारे सामने उसी को लेकर आगे चलेंगे, जो हर दिन जैसा है उसी प्रकार से उसे जी लेंगे, लेकिन पॉजिटिव वे में रहेंगे। तो ये बात इनमें बहुत अच्छी देखी जाती है। कई दफ़ा आप देखोगे भी कि मिथुन राशि के जो पुरुष है इनकी जो फाइनेंस स्टेटस फाइनेंशियल स्टेटस है वो काफ़ी अच्छे नहीं रहते, लेकिन इनमें इंसानियत काफ़ी अच्छी देखी जाती है। इनकी जो दृष्टि होती है वो काफ़ी अच्छी देखी जाती है। इसी वजह से हमेशा खुशमिजाज रहती है। इनके वाणी में भी वो बात दिखाई देती है, चुटकुले सुनाना, ये बातें, या फिर हल्का फुल्का जो विनोद है वो करना, इस प्रकार की जो बातें हैं इनमें काफ़ी अच्छी देखी जा सकती है। इसी वजह से इनका जो इमेज होती है, इनकी जो इमेज होती है वो काफ़ी समाज में अच्छी देखी जाती है। इनसे अगर आप इंटरेक्ट करो तो आपका भी जो मूड है वो काफ़ी बना हुआ रहता है और यहाँ पर इनके इनको बोलना काफ़ी अच्छा पसंद आता है। इस वजह से इनकी जो फ्रेंडशिप है वो भी काफ़ी ज़्यादा देखी जा सकते हैं और इन्हीं वजह से इनका जो संपूर्ण व्यक्तित्व होता है वो काफ़ी ज़्यादा अट्रैक्टिव देखा जा सकता है। अब यहाँ पर इनमें जो डिसीजन पावर होती है वो थोड़ी सी कम होती है। किसी भी विषय पर अगर डिसीजन लेना है तो जल्दी से डिसीजन नहीं ले पाता। इसी वजह से कई दफ़ा इसका जो खामियाजा है वो उन्हें करियर में भुगतना पड़ता है, क्योंकि जब तक आप आ, किसी विषय के बारे में पूरी तरह से एम्बिशियस नहीं हुए होते, पूरी तरह से आप डेडिकेटेड नहीं होते, तब तक आप जीवन में आगे नहीं बढ़ोगे, तब तक उसी जगह पर आप रहोगे। लेकिन इसकी तमा इनको नहीं रहती, ये बिंदास अपने ही जीवन में या फिर अपने ही धुन में चलने वाले व्यक्ति होते हैं, जो कि मूलतः देखा जाए तो काफ़ी अच्छी बात देखी जा सकती है। अब हम चर्चा करेंगे Vrischik Rashi की जो स्त्री है उनके बारे में। अब Vrischik Rashi की स्त्री के बारे में पहले सबसे महत्वपूर्ण बात देखी जाती है वो होता है उनका सौंदर्य। काफ़ी फोटोजेनिक चेहरा होता है, काफ़ी मैग्नेटिक इनका जो सौंदर्य है वो देखा जा सकता है। लेकिन तीखापन भी उनमें होता है। लेकिन तीखापन जो हम सोचते हैं या फिर आ, हम देखते हैं वो ऊपरी ऊपरी तौर का होता है। आप अगर आप अच्छी तरह से इनका जो नेचर है वो जान लो तो यह जो स्त्री है वो आपको काफ़ी अच्छी देखे लगेगी हर एक आयाम में। तो सबसे पहले Vrischik Rashi के मामले में अगर देखा जाए तो काल पुरुष के कुंडली में अष्टम भाव में आने वाली यह राशि है, स्त्री रा, स्त्री राशि है। इस राशि का जो स्वामी है वो मंगल है।
इस राशि का जो तत्व है वो जल तत्व है और ये जो राशि है वो स्थिर स्वरूप राशि है। इनका जो रहन सहन होता है बहुत ही नीट एंड क्लीन होता है। फैशन के मामले में भी अगर देखा जाए तो काफ़ी अच्छी फैशन ये सब उन्हें, उन्हें पता होता है कि किस तरह से फैशन कैरी की जाए। और मूलतः होता क्या है कि इनका सौंदर्य बहुत अच्छा होता है कि तो किसी भी प्रकार की अगर फैशन कर ले तो उन्हें वो जज भी जाती है। तो ये बात होती है, इनकी सोच होती है वो काफ़ी इनडेप्थ होती है। उसी प्रकार इनकी जो इंटेलेक्ट होती है वो भी काफ़ी अच्छी देखी जा सकती है। मतलब किसी भी विषय पर अगर निर्णय लेना है तो काफ़ी इनडेप्थ सोच विचार इनमें देखे जाते हैं और इनमें जो कार्य करने की जो चाहत होती है वो काफ़ी अच्छी देखी जा सकती है। काफ़ी ज़्यादा हार्ड वर्किंग होती है, गोल ओरिएंटेशन भी काफ़ी अच्छा देखा जाता है। कई ऐसी जो बातें हैं वो इनमें और डिसिप्लिन होते हैं, अपने उनको पता होता है कि किस तरह से जो बातें हैं वो करनी है। अब यहाँ पर दो तीन बातें उसके ऊपर थोड़ा सा ध्यान देना आवश्यक है। जैसे कि वृश्चिक राशि की जो स्त्री है वो थोड़ी सी सीक्रेटिव होती है, जल्दी से किसी पर विश्वास नहीं करती। इसके पीछे कारण भी यही है कि अगर विश्वास कर दिया तो और विश्वासघात होगा तो फिर प्रॉब्लम, प्रॉब्लम ज़्यादा हो सकते हैं। और, और ऐसा भी नहीं है कि पूरी तरह से विश्वास नहीं करेगी। किसी भी अनजान व्यक्ति से अगर उनको जो रिलेशन है वो बढ़ाना है तो पहले जांच लेगी कि जो व्यक्ति है वो किस प्रकार का है। जल्दी से जल्दी सिर्फ उस व्यक्ति के कहने के कारण वो विश्वास नहीं करेगी। इनके अपने आयाम होते हैं, इनके अपने मेजरमेंट होते हैं, उसके आधार पर ही सामने, सामने वाले व्यक्ति पर ये इस राशि की जो स्त्री है वो विश्वास करती है। जब भी उन्हें लगता है कि सामने वाला व्यक्ति अभी ठीक है तो उसके बाद ही उसके साथ रिलेशनशिप बढ़ाएंगे, अन्यथा नहीं। और दूसरी इंपॉर्टेंट बात, थोड़े से एक्सट्रीम पर होते हैं, मतलब इन्होंने जो भी बात ठान ली उसी पर कायम रहते, चाहे कुछ भी हो जाए। मतलब सामने वाला व्यक्ति यदि अच्छा है तो उसके लिए कुछ भी करने के लिए तैयार है हो गया, और सामने वाला यदि इनको लगता है कि व्यक्ति ठीक नहीं है तो ज़िंदगी भर उसके साथ रिश्ता नहीं जोड़ेगी। तो जो एक्सट्रीम की जो बात होती है वो इनमें बहुत ज़्यादा देखी जा सकती है। उसी प्रकार एडजस्ट करना और या फिर मध्यम मार्ग इनको पसंद नहीं आता, वो अपने ही दिशा पर चलने वाली होती है, अपने ही राह पर चलने वाली होती है। लेकिन जीवन में इनमें आप काफ़ी आगे भी बढ़ सकते हैं, अपने बातों पर ठाम रहना, अपने अपनी जो भी बातें उससे एडजस्ट नहीं करना, ये बात काफ़ी ज़्यादा देखी जाती है। लेकिन इसी वजह से जीवन में या फिर करियर में वृश्चिक राशि की जो स्त्री है वो काफ़ी अच्छे तरीके से सेटल होते हुए दिखे, देखी जा सकती है। अब यहाँ पर नॉर्मली हम देखते हैं कि इनके बारे में सुनते हैं यही बात कि काफ़ी ज़्यादा तेज़ तर्रार है या फिर इनकी वाणी तीखी होती है, लेकिन वाणी नॉर्मली देखी जाए तो तीखी नहीं होती। सबसे इंपॉर्टेंट बात होती है वृश्चिक राशि की जो स्त्री होती है वो काफ़ी ज़्यादा इमोशनल होती है। अब ये जो इमोशनल वाली बातें हैं वो आपको पहले ही नज़र में नहीं नज़र आएगी, जब भी आप उनके काफ़ी क्लोज रहते हो तो ही इनका जो इमोशनल जो इमोशनल जो नेचर है वो आपको दिखाई दे सकता है। वो भी काफ़ी एक्सट्रीम पर होता है और वह तब्दील होता है पॉजिटिवनेस में। इसके बारे में भी चर्चा करेंगे। जैसे कि जो तीखी वाणी के बारे में हम चर्चा कर रहे थे कि यह जो वृश्चिक राशि की स्त्री है, सामने वाले व्यक्ति के बारे में अगर वो किसी बात को लेकर चूकता है तो जल्दी से उसे हर्ट नहीं करेगी, उसका अपमान नहीं करेगी। अब वो देखेगी कि कब तक ये जो सामने वाला एक व्यक्ति है उससे झूठ बोल रहा है, जो बातें हैं वो घुमा फिरा के कर रहा है, मैनिपुलेट कर रहा है। तो एक एक्सट्रीम पर लेवल पर एक सीमा होती है, एक मर्यादा होती है, उसके बाद अगर वो आदमी उसी प्रकार से बिहेव करता है फिर उसे छोड़ेगी नहीं। पहले से उसने जो भी झूठ गिनवाए हैं वो पूरी तरह से उसके सामने रखेगी और उसको दिखाएगी कि आपने इसके बारे में कितनी बार उनको चीट किया है या फिर कितने बार गलत बातें की है। और उससे और इसी के कारण कई दफ़ा हम कहते हैं कि Vrischik Rashi की जो स्त्री है वो तीखी होती है, उनकी वाणी तीखी होती है, वाणी तीखी नहीं होती, इनके जो अंदाज होते हैं वो तीखे होते हैं, और वो भी जब तभी तीखे होते हैं जब आपसे कोई गलती हुई। सबसे इंपॉर्टेंट बात, जो भी आप हो उसी प्रकार से अगर आप इनके सामने प्रेजेंट होते हो तो ही बात ठीक है। अगर आपने इनको खुश करने के लिए अपनी कुछ अलग ही इमेज दिखाई तो आगे जाके मामला जो है वो आपके लिए बहुत ही ज़्यादा एक्सट्रीम पर हो सकता है। फिर ये जो स्त्री है वो आपके लिए आपके अपोज में, विरोध में कुछ भी कर सकती है, ध्यान में रखिए। तो ये बात थोड़ी ध्यान में लेने आवश्यक है। लेकिन अगर इनका भरोसा अगर आप पर है तो आपके लिए कुछ भी करने की तैयारी जो Vrischik Rashi की जो स्त्री है उनमें देखी जा सकती है। तो अगर आप इनकी जो पूरी पर्सनालिटी है वो ठीक से अगर समझ लो तो इस राशि की स्त्री की तरह और अन्य स्त्री आपको देखने नहीं मिलेगी। लेकिन इनके जो, इनका जो नेचर है वो आपको देखना चाहिए। और सबसे इंपॉर्टेंट बात, आप खुद से बहुत ही ज़्यादा आप में जो आप बहुत ज़्यादा ट्रांसपेरेंट होने बहुत इंपॉर्टेंट है। अगर आपने कोई गलत बात गलत तरीके से अगर प्रेजेंट की तो आपके लिए वो प्रॉब्लम हो सकती है। जैसे कि हम चर्चा कर रहे थे कि मिथुन राशि के पुरुष और जो Vrischik Rashi की स्त्री है उनके रिलेशनशिप के मामले में बहुत दफ़ा ऐसा देखा जाता है कि ये जो दोनों राशियां हैं वो कुंडली में आ, स, आ, आ, इसमें आती है। बहुत दफ, बहुत दफ़ा ऐसा देखा जाता है कि ये जो दोनों राशियां हैं, मतलब मिथुन राशि और Vrischik Rashi, ये दो, ये जो दोनों राशियां हैं वो मृत्यु षडाष्टक में आती है। हालांकि जो दोनों राशियां, इन दोनों राशि के स्वामी हैं वो परस्पर जो शत्रु ग्रह माना जाते हैं षडाष्टक राशि में भी आते हैं, लेकिन षडाष्टक माने मृत्यु बिल्कुल भी नहीं। आपने देखा होगा कि जो भी वर्णन हमने किए मिथुन राशि के पुरुष और Vrischik Rashi की स्त्री के बारे में, वो काफ़ी अलग है, उनकी चाह अलग है, उनका जो नेचर है वो अलग है, जीवन के प्रति इनकी दृष्टि अलग होती है। लेकिन कभी कभी ऐसा भी होता है, बहुत दफ़ा ऐसा होता है कि जो बात हम खुद में नहीं सामने वाले व्यक्ति में देखते हैं, जो भी जो कि हम में नहीं है, तो हम अट्रैक्ट ऑटोमेटिकली हो जाते हैं। तो यही बात इनमें काफ़ी नॉर्मली देखी जाती है कि जो भी बात Vrischik Rashi की जो स्त्री है वो खुद में नहीं देखती है, वो सामने वाले व्यक्ति में, मतलब मिथुन राशि के जो पुरुष है उनमें देखती है, जिसकी वजह से अट्रैक्शन बढ़ जाता है। और यही बात मिथुन राशि के व्यक्ति में भी देखी जा सकती है। इसी वजह से जो दोनों राशियां या फिर स्त्री पुरुष है वो परस्पर रिलेशनशिप में आ जाते हैं और इनकी जो रिलेशनशिप है वो काफ़ी आगे बढ़ सकती है।
यहाँ पर जो मोटिवेटर होता है, जो डिसीजन मेकर होता है, वो वृश्चिक राशि की स्त्री होती है, क्योंकि उन्हें पता होता है। और वृश्चिक राशि की स्त्री यदि आपके प्रेम में आ जाए या फिर आप पर विश्वास कर दे तो आपके लिए कुछ भी करने के लिए तैयार रहते है, पूरी दुनिया के विरोध में जाएगी और आपका साथ देगी। ये बात बहुत ही स्पेशल हो जाती है। किसी से नहीं डरेगी, डरेगी, ना किसी परिस्थिति से, ना किसी व्यक्ति विशेष से, किसी से नहीं डरेगी। अब ये जो बात है मिथुन राशि के जो पुरुष है उनमें देखिए, पुरुष होने के बावजूद भी ये थोड़ा सा सहमे सहमे रहते हैं, थोड़ा सा डर जाते हैं। लेकिन आपकी मतलब मिथुन राशि के जो पुरुष है उनकी पूरी रिस्पॉन्सिबिलिटी वृश्चिक राशि की जो स्त्री है वो देखिए, और लेकिन लेकिन इसके बदले में कुछ आपको त्याग करना होगा। मतलब आपकी जो फ्रीडम है उस पर वो पूरी तरह से हावी होगी, आपके लिए पॉजिटिवनेस उनमें देखा जाएगा। और ये जो पॉजिटिवनेस है वो प्रेम के कारण ही होता है। मतलब आपको क्या करना है, क्या नहीं करना है, कहाँ पर जाना है, कहाँ पर नहीं जाना है, कौन से डिसीजन लेने हैं, किस प्रकार के जीवन की छोटी छोटी बातों की डिसीजन भी वृश्चिक राशि की जो स्त्री है वो आपके लिए तैयार करेगी। लेकिन यह बात कभी कभी पुरुषार्थ के लिए थोड़ी सी अलग होती है, चाहे वो मिथुन राशि के पुरुष क्यों ना हो, लेकिन स्वतंत्रता या फिर फ्रीडम उन्हें काफ़ी पसंद आती है। अगर हर एक चीज़ में अगर वृश्चिक राशि की स्त्री है वो आपको सलाह दे तो वो आप नहीं मानेंगे। उसी प्रकार कभी कभी वृश्चिक राशि की जो स्त्री है वो उनकी जो वाणी है वो वो बहुत तीखी हो जाती है। अब ये जो बात है वो भी मिथुन राशि के जो पुरुष है उनको पसंद नहीं आती, क्योंकि अगर तीखी वाणी होती है, क्योंकि उनका नेचर ऐसा नहीं होता कि उनके वाणी उनकी काफ़ी अच्छी रहती है, नॉर्मल रहती है। और अगर ऐसी बात अगर वृश्चिक राशि के स्त्री से अगर मिले तो भी उन आपके रिलेशनशिप में खटास आ सकती है, छोटे मोटे प्रॉब्लम कॉम्प्लिकेशन आ सकते हैं। बस यही बात है। हालांकि जो दोनों बातें, जैसे मैंने कहा ना कि आपके दोनों के नेचर के मूलभूत जो बातें हैं वो है, उस पर थोड़ा सा अगर आप कंट्रोल करो तो आपकी जो रिलेशनशिप है वो काफ़ी अच्छे तरीके से स्मूथली आगे बढ़ सकती है। लेकिन इन चीज़ों पर थोड़ा सा ध्यान देना काफ़ी आवश्यक है। इसके बावजूद अगर आपके रिलेशनशिप में कोई प्रॉब्लम कॉम्प्लिकेशन आते हैं तो आपकी जो कुंडली है वो देखनी ज़्यादा आवश्यक होती है, क्योंकि जो राशि है वो सिर्फ और सिर्फ चंद्रमा के ऊपर आधारित होती है। हर एक कुंडली में चंद्रमा के अतिरिक्त बाकी ग्यारह ग्रह भी होते हैं, वो अपने अपने तरीके से कुंडली पर असर करते हैं। वो कौन से है, किस प्रकार के है, वो आपकी जो कुंडली है वो देखकर उसके बारे में ज़्यादा कुछ कहा जा सकता है और मार्गदर्शन भी किया जा सकता है। तो दोस्तों ये था मिथुन राशि के पुरुष और वृश्चिक राशि की स्त्री यदि परस्पर प्रेम में होंगे, रिलेशनशिप में होंगे, तो उनकी जो रिलेशनशिप है वो किस प्रकार से आगे बढ़ सकती है, इस विषय पर चर्चा। आपको ये वीडियो कैसे लगा, आपने किस प्रकार से अनुभव किया, नीचे कमेंट बॉक्स में जरूर कमेंट करना और अपना जो चैनल है Brahmandsiddhi Astro, इसे भी लाइक शेयर और सब्सक्राइब जरूर करना। धन्यवाद।